नमस्कार, Gayatri jyotish Kendra में आप सभी लोगों का स्वागत है। आप लोगों के लिए ज्योतिष शास्त्र से जुड़ी महत्वपूर्ण जानकारियों का प्रसारण हम समय समय पर करते रहते हैं। ज्योतिष शास्त्र की हर विधा से संबंधित जानकारी हम आप लोगों के लिए लेकर आते हैं। हमारा उद्देश्य रहता है कि जो भी जानकारी हम आप लोगों तक पहुंचाएँ उससे आप अवश्य ही किसी न किसी प्रकार से लाभान्वित अवश्य ही रहें। आज भी हम आप लोगों के लिए एक ऐसी ही महत्वपूर्ण जानकारी लेकर आए हैं। नवग्रहों में महत्वपूर्ण ग्रह का स्थान रखने वाले, और हम बार-बार कहते हैं कि जीवन में हमारे जो अनेक प्रकार के कष्ट आते हैं उनका प्रतिनिधित्व भी कहीं ना कहीं यही ग्रह करने वाले, विशेष तौर पर राहु ग्रह से संबंधित आज अत्यंत महत्वपूर्ण जानकारी लेकर आए हैं। एक ऐसी जानकारी जिसका आप बहुत अच्छा लाभ ले सकते हैं। यानी कि जब राहु ग्रह की पीड़ा चल रही हो तो उस समय पे तीन चार छोटे-छोटे ऐसे उपाय बताए गए हैं जिन उपायों को नियमित दिनचर्या में यदि हम आजमाते हैं तो इसका चमत्कारिक लाभ हम अति शीघ्र ही कुछ ही दिनों में देख सकते हैं। राहु ग्रह को जीवन में, वैसे तो जो ज्योतिषियों का आकलन रहता है कि यदि जीवन में 70% जो हमारे जीवन में कष्ट बने रहते हैं उनमें कहीं ना कहीं राहु ग्रह का हस्तक्षेप अवश्य ही रहता है। राहु केतु ग्रह, शनि ग्रह, इन ग्रहों का। तो जिस समय पे भी हम बहुत आप लोगों के लिए ऐसी जानकारी के एपिसोड लाए हैं कि जिस समय पे भी राहु ग्रह की पीड़ा चरम सीमा पर हो और हम हर प्रकार के उपाय करके थक चुके हैं, तो उस समय पे हमें अनेक प्रकार के उपाय करने चाहिए। कौन सा उपाय किस समय पे हमारे लिए बना हुआ हो और चमत्कारी फल हमें दे जाए। ज्योतिष शास्त्र में ढेरों उपाय बताए गए हैं। अगर एक ही उपाय से होता तो एक ही उपाय बताया गया होता वहां पर को, लेकिन वहां पर अनेकों प्रकार की चीजें करने के लिए बताई गई है। अब वो हम इसलिए हम एक अपना आकलन लगाते हैं, एक अपना हम अनुमान लगाते हैं कि भाई देखो इतनी तो आबादी हो सकता है कौन किस पे टच कर जाए, तो इसलिए किसी भी उपाय को हमें कमतर नहीं आंकना चाहिए और श्रद्धा अनुसार करना चाहिए। तो ढेर सारे तो हम छोटे-छोटे उपाय लेके आए हैं, लेकिन यहाँ पर भी जो तीन चार छोटे-छोटे उपाय बताए गए हैं जिन्हें कि लोग किया करते थे, वो हम आप लोगों के लिए लेकर आए हैं। पहला तो बताया गया है कि जब राहु ग्रह अत्यधिक पीड़ित कर रहे हो तो व्यक्ति को उस समय पे अपना जो शयन है वह भूमि पर करना चाहिए, क्योंकि राहु, शनि राहु केतु के लिए जो वैसे माना गया है कि उर-, उर्सर भूमि माने गया है, बंजर भूमि, जिस भूमि में कुछ भी नहीं उगता हो, जो किसी काम की नहीं हो, तो उस भूमि में इनका एक प्रकार से स्थान माना जाता है। तो कहा जाता है कि वैसे भी शुभ ग्रह जो होते हैं इनको अपने समकक्ष नहीं बिठाते हैं ऊपर पे, हाइट पे, तो इसलिए उस समय पर व्यक्ति को भूमि में शयन करना चाहिए और आरामदायक जो अपना नीचे बिस्तर आदि होता है, गद्दा आदि जो आप लेते हैं जो शयन के लिए, उसका इस्तेमाल नहीं करना चाहिए किसी न किसी प्रकार से, जिससे कि रात्रि को कष्ट एक प्रकार से व्यक्ति को महसूस हो, या खाली एक दरी आदि कोई चद्दर आदि बिछाकर भी व्यक्ति को शयन करना चाहिए भूमि में। जैसे क्या करते थे, मैं आपको विस्तार पूर्वक बता रहा हूँ। वैसे तो वहाँ पर को सीधे लिखा गया है कि भूमि में शयन, और, और कुछ भूमि लिखा गया है यानी कि बंजर भूमि में शयन, तो यानी कि कुछ समय व्यक्ति को ऐसी भूमि में शयन करना चाहिए जब राहु ग्रह की पीड़ा एकदम से सता रही होती है तो वहाँ पर से आराम मिलता है। तो पहला तो यह है, जिसे कि हम आधुनिक तौर पर क्या है कि जमीन पर सोकर और खाली कमरे में, विशेष तौर पर भरा हुआ ना हो, क्योंकि जहाँ पर भरा हुआ होगा तो वहाँ पर राहु ग्रह का दबदबा माना जाता है। जैसे कि जहाँ पर वो बहुत ज़्यादा चीज़ें होंगी, घिचड़ मिचड़ चीज़ें होंगी, कोई सिस्टमेटिक नहीं होगी, क्योंकि जहाँ पर कोई सिस्टम नहीं है तो सब एक राहु के लिए एक विशेषता और भी बताई गई है राहु ग्रह के लिए, यहाँ पर को इसका मैं वर्णन कर लेता हूँ कि यदि व्यक्ति का सिस्टम बिगड़ रहा है तो समझ लीजिए इसके पीछे राहु ग्रह। एक नियमित दिनचर्या होती है व्यक्ति की, यदि वो प्रभावित हो रही है किसी ने प्रक-, किसी प्रकार से और समय समय पर हो रही है तो राहु ग्रह आने वाला है, और नियमित तौर पर हो गई है और बन नहीं पा रही है तो समझ लीजिए राहु ग्रह की वजह से। तो इसलिए तो बताया गया तो भूमि में शयन जो हमारा टॉपिक चल रहा है, तो व्यक्ति को भूमि में शयन करना चाहिए किसी पर उसमें वो कर। दूसरा, किसी खाली कमरे में भरी हुई चीजें ना हो, ऐसा हो तो और ज्यादा उत्तम है, जिसमें कि कुछ हल्का कमरा हो, हल्का महसूस हो। दूसरा, उसमें कोई किवाड़ ऐसा है कि जैसे खिड़की आदि होती है वह खुली होनी चाहिए, वहाँ पर को व्यक्ति जैसे करते थे एक लोटे में जल रखकर उस पर मतलब कहते रख दिया करते थे, तो ऐसा अगर संभव हो सके तो व्यक्ति ऐसा कर सकता है। खुले कमरे में, अ, कमरे में अगर को किसी खिड़की को, बाहरी खिड़की को खोलकर जिससे कि हवा अंदर आए और एक पात्र में जल, खुला जल अपने आसपास या जिससे कि बाहर की हवा उस पर वो हो, तो ऐसे जल को प्रातः या तो सेवन कर लो या किसी फूल वृक्ष आदि पर उसे छोड़ दो, तो ऐसा किया जा सकता है, नहीं तो शयन भूमि में से। दूसरा बताया गया है कि डॉगी को तीखा भोजन, भैरव का रूप माना गया है, यानी कि राहु से संबंधित आता है डॉगी का, शनि से संबंधित भी हम मानते हैं। तो डॉगी को तीखा भोजन, तीखा भोजन जो होता है कि एकदम से मतलब जो काफी मसालेदार और तीखा भोजन हो, तो डॉगी को कोई ऐसी चीज जो उसकी प्रिय होती है वो आप उसको दे सकते हैं, जिससे कि उसको किसी भी दिन करा सकते हैं। बुधवार शुक्रवार विशेष रहता है, शनिवार, तो डॉगी को भोजन या रोज भी आप करा सकते हैं, तीखा भोजन उस समय पे अवश्य करवाना चाहिए। जिस समय पे कभी आदमी का भी मन होता है कि आज काफी चटपटा तीखा खाने का मन कर रहा है, कोई विशेष खाने का मन, तो डॉगी के लिए भी बस उसी तरीके से कोई तीखा भोजन उसको अवश्य कराना चाहिए, चटपटा भोजन। दूसरी चीज, तीसरा बताया गया है राहु ग्रह के लिए अत्यंत ही महत्वपूर्ण है और ध्यान देने वाली बात है। दुर्वा घास, जिसका वर्णन हम बार-बार करते हैं कि भगवान गणेश को चढ़ानी चाहिए, अर्पित करनी चाहिए, जिससे कि केतु ग्रह भी हमारे अनुकूल हो जाते हैं और भगवान गणेश भी हमारे ऊपर प्रसन्न हो जाते हैं। तो कहीं ना कहीं राहु ग्रह के लिए दुर्वा का भी अत्यंत महत्वपूर्ण हमारे लिए फल माना गया है।
कि क्योंकि समिधा मानी गई है या राहु ग्रह की। तो दुर्वा को किसी भी बुधवार को, शुक्रवार को, शनिवार को भी यहाँ तक आप अपने घर पे लगाएँ और प्रतिदिन उस पर जल चढ़ाएँ। दुर्वा वही होते हैं जिसे दुर्ब घास या दूब घास भी बोला जाता है और भगवान गणेश को हम इसको अर्पित करते हैं उनको प्रसन्न करने हेतु, जैसे पान और सुपारी आदि, तांबुल आदि हम उनको अर्पित करते हैं, तो उसी तरह से दुर्वा भी उनको पूजा के दौरान अर्पित की जाती है। तो प्रतिदिन दो दो दुर्वा हम जैसे अर्पित करते हैं, तो इस दुर्वा से को अगर हम जैसे अपने घर पे लगाएँ और इसमें रोज नियमित तौर पर किसी न किसी तरह से जल चढ़ाएँ, तो इससे हमें एक पंथ तीन काज वाली कहावत के साथ हमें लाभ मिलेगा। यानी कि करेंगे तो हम सिर्फ दुर्वा में जल चढ़ाएंगे, लेकिन कहीं ना कहीं भगवान श्री गणेश जिन्हें प्रथम पूज्य कहा गया है, उनका तो हमें आशीर्वाद प्राप्त होएगा ही होएगा, और दूसरा राहु ग्रह व केतु ग्रह की पीड़ा का भी शमन होएगा। तो दुर्वा का इतना ज़्यादा महत्व है। यदि कि दुर्वा को हम नियमित अपने घर में भगवान श्री गणेश को चढ़ाते हैं, या जैसे हमारा मंदिर जो मंडप होता है, स्थान होता है, वहाँ पर भगवान गणेश को, तो सभी देवी देवताओं को जाता है, तो उससे राहु केतु की पीड़ा से भी हमें अत्यंत ही लाभ मिलता है, चमत्कारी लाभ मिलता है, कहीं ना कहीं सुफल ही हमें अच्छा फल ही प्राप्त होता है। साथ ही साथ यदि हम घर पे लगा रहे हैं और उस पर नियमित तौर पे जल चढ़ा रहे हैं, तो समझ लीजिए कहीं ना कहीं हमें बड़े से बड़ा अरिष्ट भी हमारा कटेगा और कहीं ना कहीं बहुत अच्छा लाभ भी हमारे जीवन में देखने में आएगा। तो ये तीन चार छोटे-छोटे उपाय जो हम राहु ग्रह को अपने अनुकूल बना सकते हैं। साथ ही साथ इनमें कई ऐसी चीज़ें जुड़ी होती है जो अन्य ग्रहों से संबंधित होती है, तो कहीं ना कहीं वो ग्रह भी प्रभावित होते हैं और उनको ग्रहों का भी कोई खराब फल हमें प्राप्त हो रहा हो तो उसका शमन होता है, और अच्छा फल नहीं दे पा रहे हो तो वो भी हमें अच्छा फल देते हैं। तो हमें किसी भी उपाय को कमतर नहीं आंकना चाहिए, हर उपाय जो हम कर सकें करना चाहिए। ये कहीं ना कहीं उपाय हमारे मनोबल वृद्धि वाले होते हैं अगर हम इसको दूसरे तरीके से लेते हैं, एक वैज्ञानिक तौर, तर, तौर पर, और कहीं ना कहीं हमें उत्साह दिलाते हैं, एक उम्मीद जगाते हैं भविष्य में कि कुछ ना कुछ अच्छा होगा। और जीवन यही है कि भविष्य में हमें अच्छे की उम्मीद हो, तो वही सबसे बड़ा वो रहता है कि उम्मीदों पे ही व्यक्ति, क्या हम कहावत ही है कि व्यक्ति क्या परिंदा भी उम्मीदों पे जीवित है। तो इसलिए उम्मीदें जीवन में बनी रहनी चाहिए और सफल भी होनी चाहिए। तो ये छोटी-छोटी चीज़ें वही हैं जो बताई गई हैं और करने पे लाभ अवश्य प्राप्त होता है। तो राहु ग्रह के लिए काफ़ी अच्छी जानकारी थी, ये उपाय आप लोगों को ज़रूर पसंद आए होंगे। तो उम्मीद करते हैं कि आप ज़रूर इसे पसंद करें, लाइक करें। नए लोगों से आग्रह रहता है कि Gayatri jyotish Kendra के साथ जुड़े, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं। बहुत अच्छी अच्छी जानकारी आप लोगों को देखने को सुनने को मिलेगी। तो मिलेंगे ऐसी किसी बहुत अच्छी जानकारी के एपिसोड के साथ अगले वीडियो में। तब तक के लिए नमस्कार, जय श्री राम, जय श्री कृष्णा, ओम नमः शिवाय।